Hello students, in this lecture we will uh, discuss about histology of alimentary canal and digestive glands. Previous lecture में हमने स्टार्ट किया था न्यूट्रिशन इन एनिमल्स, उसमें हमने अमीबा वाला जो पार्ट था वो डिस्कस किया था। उसके बाद ह्यूमंस का ह्यूमंस में न्यूट्रिशन किस तरह से होगा, वो कैसे अपटेक करते हैं, वो हमने स्टार्ट कर दिया था, जिसमें हमने digestive system complete, alimentary canal, digestive system का जो एलिमेंट्री कैनाल वाला पार्ट है वो कंप्लीट कर लिया था। अब डाइजेस्टिव ग्लैंड को पढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि जो एलिमेंट्री कैनाल है, अगर हम उसका क्रॉस सेक्शन लेते हैं तो हमें कितनी लेयर्स देखने को मिलती है। That is histology of alimentary canal. Histology of alimentary canal. जो एलिमेंट्री कैनाल है it consist of four layer, four layers. For example अगर ये एली, आ, हम एलिमेंट्री कैनाल का एक पार्ट है, जैसे इंटेस्टाइन है, हमने उसका एक पार्ट लिया, ये एलिमेंट्री कैनाल फॉर एग्जांपल ये स्मॉल इंटेस्टाइन है। अगर हम इसको ऐसे कट करते हैं, इसका टीएस अगर हम देखते हैं तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। ये क्या हो गया, ये ल्यूमेन है। अब यहाँ से हम इतना सेक्शन लेते हैं और इसको डिटेल में देखते हैं तो देखेंगे कि कौन-कौन सी लेयर मिलती है। तो जो आउटर मोस्ट लेयर मिलती है वो है सेरोसा। ये वाली जो लेयर है सेरोसा, ये फर्स्ट आउटर मोस्ट लेयर है सेरोसा, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होगी। इसके बाद हमें कुछ मसल्स मिलती हैं जो होती हैं लॉन्गिट्यूडनल, एक लेयर मिलेंगी सेरोसा से अंदर वाली लॉन्गिट्यूडनल मसल्स आउटर, मतलब मस, मसल्स की दो लेयर मिलेंगी, एक होगी लॉन्गिट्यूडनल इस तरह से, इसको मैं पूरे में ना बना के सिर्फ इतना ही मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ। और इनर वाली जो लेयर होगी वो होगी सर्कुलर, ये वाली जो है ये सर्कुलर मसल है। तो ये वाली जो लेयर है ये हो गई आउटर लॉन्गिट्यूडनल मसल, और ये वाली जो है ये हो गई इनर सर्कुलर मसल्स। और ये दोनों जो लेयर हैं ये है मस्कुलरिस, तो फोर लेयर है, तो आउटर मोस्ट लेयर हो गई सेरोसा, आउटर। इनर वाली मस्क्यूलर, मस्क्यूलरिस, अब इसमें दो, दो लेयर्स मिलेंगी, एक है लॉन्गिट्यूडनल मसल की और इनर वाली होती है सर्कुलर मसल की। उसके बाद यहाँ पर अंदर की तरफ एक लेयर और मिलती है, connective tissue, areolar connective tissue, ये वाली है सब म्यूकोसा, ये सब म्यूकोसा है, कनेक्टिव, एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू, ये वाली। इसको मैं थोड़ा सा इस तरह से, ये वाली। अब एक और लेयर है सबसे इनर वाली, ये हो गया ल्यूमिन, ये वाला पार्ट, और ये जो है ये है म्यूकोसा, सबसे इनर लेयर। तो फोर लेयर होगी। अगर हम आउटर से अंदर की तरफ, आउटर टू इनर अगर हम चलते हैं तो सबसे पहले है सेरोसा, मस्क्यूलरिस, फिर है सब म्यूकोसा एंड म्यूकोसा। तो ये है हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल कि अगर हम कहीं से भी एलिमेंट्री कैनाल का जो हमने कल पढ़ा था एक लॉन्ग ट्यूब है, अगर हम वहीं कहीं से भी कट कर कर अगर हम उसका क्रॉस सेक्शन को देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, तो हमको ये फोर लेयर्स नज़र आती है। तो इसके सीक्वेंस अगर हम अंदर से बाहर की तरफ चलते हैं फ्रॉम इनर टू आउटर, तो अंदर से है सबसे पहले म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, फिर मस्क्यूलरिस एंड सिरोसा। लेकिन जब हम बाहर से अंदर की तरफ चलेंगे तो आउटर लेयर हो गई सिरोसा और इनर मोस्ट हो गई म्यूकोसा। तो ये है histology of alimentary canal. Next अब हम डिस्कस करेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। ग्लैंड्स क्या होते हैं ये हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था कि कोई भी स्ट्रक्चर, एक सिंगल सेल भी हो सकता है, ग्रुप ऑफ सेल या कोई ऑर्गन जो सर्टन केमिकल को रिलीज़ कर रहे हैं और वो केमिकल किसी फंक्शन में इन्वॉल्व है या किसी इंपॉर्टेंट फंक्शन में उसकी रिक्वायरमेंट है, uh, ऐसे स्ट्रक्चर को हम ग्लैंड्स बोलते हैं। ये ग्लैंड्स यहाँ पे डाइजेशन से एसोसिएटेड है, इसलिए इनको कहा जाता है डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। तो सबसे पहला जो ग्लैंड है वो है सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड्स ये जो है ये थ्री पेयर्स हैं और प्रेजेंट इन बकल कैविटी, या बकल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं, बकल कैविटी के अंदर हैं। अब थ्री पेयर कौन-कौन से हैं ये देख लेते हैं। फर्स्ट है पैरोटिड, पैरोटिड ग्लैंड्स। अब ये जो ग्लैंड्स है सलाइवरी ग्लैंड्स, या अगर हम जो दूसरे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स पढ़ेंगे they are exocrine, ग्लैंड्स। एक्सोक्राइन ग्लैंड्स वो ग्लैंड होते हैं जो अपना सिक्रीशन किसी डक्ट में पोर करते हैं, मतलब उनसे अटैच कोई ट्यूब होती है और वो अपना सिक्रीशन कहाँ पर पोर करते हैं, इस ट्यूब में, और उस ट्यूब से वो जाता है टारगेट पर। तो ऐसे जो ग्लैंड्स होते हैं जिनके पास डक्ट होती है उनको हम एक्सोक्राइन ग्लैंड बोलते हैं। तो जो सलाइवरी ग्लैंड है ये भी एक्सोक्राइन ग्लैंड है, तो इनकी भी डक्ट होगी। तो जैसे पैरोटिड ग्लैंड है, अगर हम इसकी डक्ट की बात करें तो इसकी डक्ट को बोलते हैं स्टेंसन्स डक्ट, और ये प्रेजेंट होते हैं बिलो ईयर लोब। अगर हम डायग्राम के थ्रू इसको समझना चाहें तो ये ईयर है, यहाँ पर जो सलाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट होगा वो है, अ, पैरोटिड। फिर ये टंग है, टंग के नीचे जो ग्लैंड प्रेजेंट होता है वो होता है सबलिंगुअल सेकंड, और जो एंगल जो हमारे जॉ हैं उनके वहाँ पर उसके एंगल पे जो प्रेजेंट होगा वो होता है सब मैक्सिलरी। तो ये वाला जो बिलो ईयर लोब है ये तो हो गया पैरोटिड, ये वाला हो गया एट जॉ एंगल जो प्रेजेंट है वो है सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर भी बोलते हैं इसको, और जो टंग के नीचे प्रेजेंट होगा वो है सब लिंगुअल। नेम से हमें, अ, इसका हम आइडिया लगा सकते हैं कि इसकी लोकेशन कहाँ पर होगी। और ये जो डक्ट है हमें ये नज़र आ रही है, ये जो कुछ भी पोर क-, जो भी रिलीज़ करेंगे वो डक्ट में पोर करेंगे। तो parotid below ear lobe Stensen duct. Second है सब मैक्सिलरी। सब मैक्सिलरी ग्लैंड या सब मैंडिबुलर ग्लैंड भी बोलते हैं इसे। इसकी जो डक्ट होती है उसका नाम है वाटसन डक्ट और ये प्रेजेंट होगा एट जॉ एंगल। थर्ड जो सलाइवरी ग्लैंड है थर्ड पेयर वो है सबलिंगुअल। इसकी जो डक्ट है उसका नाम है बार्थोलिन या डक्ट ऑफ रेविनस भी बोलते हैं इसको। ये प्रेजेंट होता है बिलो टंग। ये जो सिक्रीशन है सलाइवरी ग्लैंड का जो सिक्रीशन है, अगर हम इसके सिक्रीशन की बात करें तो इसका सिक्रीशन है सलाइवा। और सलाइवा जो है अगर हम इसकी कंपोजिशन देखें तो इसमें प्रेजेंट होगा वाटर, एंजाइम्स। एंजाइम जो यहाँ प्रेजेंट है वो है सलाइवरी अमाइलेज, और इसका जो दूसरा नाम होता है वो होता है टाइलिन, ये प्रेजेंट होगा। इसके अलावा यहाँ आयंस प्रेजेंट होते हैं, क्लोराइड आयंस हो गए, बाइकार्बोनेट आयंस हो गए, ये प्रेजेंट होते हैं। लाइसोजाइम एंजाइम यहाँ प्रेजेंट होगा। तो ये कंपोजिशन होती है सलाइवा की। सलाइवा का जो पीएच होता है वो, अ, एल्कलाइन होता है, अराउंड 6.8 इसका पीएच होगा। तो ये है, अ, सलाइवा, उसकी कंपोजिशन। तो जो सलाइवरी ग्लैंड का जो सिक्रीशन होगा उसको सलाइवा बोलेंगे। इसमें water, enzyme, salivary amylase, lysozyme, antibacterial enzyme है ये, अ, और आयंस प्रेजेंट होते हैं। और, अ, ये एल्कलाइन होता है, इसका पीएच अराउंड 6.8 होता है। तो ये तो है फर्स्ट, अ, डाइजेस्टिव ग्लैंड, अ, जो बकल कैविटी में प्रेजेंट है वो है सलाइवरी ग्लैंड। सेकंड जो ग्लैंड आते हैं वो है गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो हैं ये प्रेजेंट होंगे स्टमक में। अ, ये जो ग्लैंड्स होते हैं ये, अ, बहुत सारे हैं और, अ, ब्रांच ट्यूब्यूलर ग्लैंड्स होते हैं, प्रेजेंट है ये स्टमक में। अब यहाँ पर अलग-अलग सेल्स मिलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड में। फर्स्ट टाइप के सेल हैं गॉबलेट सेल, जो गॉबलेट सेल सिक्रीट करते हैं म्यूकस। इसके बाद होते हैं ऑक्सेंटिक, या हम इनको पेराइटल सेल्स भी बोलते हैं। ये सिक्रीट करते हैं H C L and Castle intrinsic factor, Castle intrinsic factor, और ये, अ, इंपॉर्टेंट है for absorption of vitamin B twelve. इसके बाद थर्ड टाइप का जो सेल मिलेगा यहाँ पर वो होते हैं चीफ सेल, या हम उसको बोल सकते हैं जाइमोगन सेल्स, या उनको हम बोलते हैं पेप्टिक सेल्स। ये रिलीज़ करते हैं एंजाइम्स, और जो एंजाइम रिलीज़ करेंगे वो इनएक्टिव एंजाइम होते हैं, एक्टिवेट वो बाद में होंगे। तो इनएक्टिव एंजाइम जो है वो होगा पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन, और थोड़े माइन्यूट अमाउंट में या लाइपेस भी प्रेजेंट होगा एंजाइम। तो ये है गैस्ट्रिक ग्लैंड जिसमें अलग-अलग सेल्स मिलते हैं। गॉबलेट सेल जो म्यूकस रिलीज कर रहे हैं, ऑक्सेंटिक पेराइटल सेल जो एचसीएल, कैसल इंट्रिंसिक फैक्टर, और ये जो कैसल इंट्रिंसिक फैक्टर है ये इंपॉर्टेंट है for, uh, absorption vitamin B twelve. H C L का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। पहला तो क्या करेगा, जो ब्ल-, फूड के अंदर जो जर्म्स हैं उसको किल करने का काम करता है। सेकंड, जो ये इनएक्टिव एंजाइम है इनके लिए एक अप्रोप्रिएट पीएच प्रोवाइड करता है, इनको एक्टिवेट करेगा। ये जो एंजाइम है ये एक्टिवेट होते हैं only in the presence of H C L.
तो ये एच सी एल का रोल है। उसके बाद जो चीफ सेल्स, जाइमोगन सेल या पेप्टिक सेल्स होते हैं वो रिलीज़ करते हैं पेप्सिनोजन और प्रोरेनिन। ये प्रोटीन डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिंग एंजाइम है। प्रोटीन का जो पार्शियल डाइजेशन होगा स्टमक के अंदर वो इन्हीं एंजाइम के थ्रू होगा। तो ये है गैस्ट्रिक ग्लैंड। अब गैस्ट्रिक ग्लैंड का जो सिक्रीशन है, इनका जो सिक्रीशन होता है उसको बोलते हैं गैस्ट्रिक जूस। और गैस्ट्रिक जूस की कंपोजिशन यही है जो अभी हमने डिस्कस की है। और एच सी एल होने की वजह से इसका जो पीएच होता है वो एसिडिक होगा, अराउंड 1.2 टू 1.8 ये इसका पीएच होता है। तो ये है गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड का सिक्रीशन, उसकी कंपोजिशन। उसके बाद जो थर्ड ग्लैंड आता है वो है पेनक्रियाटिक, पेनक्रियाज। अब ये जो पेनक्रियाज है ये एक हेट्रोक्राइन ग्लैंड है। जैसे अभी आ, बताया था मैंने, सलाइवरी ग्लैंड जो है ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है, आ, ये गैस्ट्रिक ग्लैंड हो गए, लीवर हो गया, ये सब है एक्सोक्राइन ग्लैंड्स है जिनमें डक्ट होती है और डक्ट के थ्रू ये कहाँ जाता है अपने टारगेट पर। अब जो पेनक्रियाज है ये हेट्रोक्राइन ग्लैंड है, मतलब यहाँ पर हेट्रोक्राइन ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स हो गए जहाँ पर एक्सोक्राइन वाला पार्ट भी प्रेजेंट होता है, इंडोक्राइन वाला पार्ट भी प्रेजेंट होता है। अब इंडोक्राइन ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स होते हैं जिनके पास डक्ट नहीं होती, they are ductless gland, और वो कुछ भी रिलीज़ करते हैं वो डायरेक्टली ब्लड में रिलीज़ करेंगे और ब्लड के थ्रू ही वो कहाँ जाएगा, टारगेट में। फॉर एग्जाम्पल जैसे पिट्यूटरी है, थायराइड है, एड्रीनल ग्लैंड है, थाइमस ग्लैंड है, ये सब क्या है, ये सब इंडोक्राइन ग्लैंड है जिनको हम कंट्रोल कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये जो पेनक्रियाज है, ये है, ये जो ग्लैंड है ये है हेट्रोक्राइन, हेट्रोक्राइन ग्लैंड है, मतलब इसके टू पार्ट्स होंगे, एक पार्ट होगा एक्सोक्राइन वाला पार्ट और एक होगा एंडोक्राइन वाला पार्ट। अब एक्सोक्राइन वाला पार्ट जो है it consist of acinar cells, acinar cells, और ये जो है ये बना होता है islets of, islets of Langerhans. अब ये जो आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस हैं, ये, ये अलग-अलग टाइप के सेल्स होते हैं और ये रिलीज़ करते हैं हार्मोन्स इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन, और ये हेल्प करते हैं रेगुलेशन में, ब्लड शुगर लेवल रेगुलेशन में। इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन ये रेगुलेट करते हैं blood sugar level, blood sugar level. अगर हम पेनक्रिया एकिनर सेल्स की बात करें तो ये रिलीज़ करते हैं पेनक्रियाटिक जूस, जो कि एक डाइजेस्टिव जूस है, पेनक्रियाटिक जूस। और जो पेनक्रियाटिक जूस है, अगर हम देखें इसकी कंपोजिशन पेनक्रियाटिक जूस की, तो यहाँ पे प्रेजेंट होंगे बाइकार्बोनेट आयंस, म्यूकस प्रेजेंट होगा, एंजाइम्स प्रेजेंट हो गए। अगेन ये जो एंजाइम्स होते हैं ये इनएक्टिव एंजाइम होते हैं, ट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन, प्रोकार्बोक्सीपेप्टिडेज, ये एंजाइम जो है यहाँ पर लाइपेज प्रेजेंट होगा, पैनक्रियाटिक लाइपेज। ये एंजाइम है जो यहाँ प्रेजेंट होंगे पैनक्रियाटिक जूस में, ये भी एल्कलाइन होगा। बाइकार्बोनेट आयन है, म्यूकस है और ये सारे एंजाइम हैं। ये किस तरह से एक्टिवेट होते हैं ये पढ़ेंगे जब हम फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया पैनक्रियाटिक जूस। अगर पैनक्रियाज की लोकेशन की बात करें तो ये जो है ये प्रेजेंट होता है below stomach in loop of duodenum, in loop of duodenum. Previous lecture में जब हमने एलिमेंट्री कैनाल का डायग्राम बनाया था तो ये स्टमक था और ये स्मॉल इंटेस्टाइन का जो फर्स्ट पार्ट है डिओडेनम, तो जो पेनक्रियास था वो यहीं प्रेजेंट था, below stomach in loop of duodenum. तो ये पोजीशन है पेनक्रियास की। तो ये थर्ड ग्लैंड हो गया। अब जो फोर्थ ग्लैंड है वो है लीवर। लीवर जो है ये लार्जेस्ट ग्लैंड है। ये जो है ये प्रेजेंट होता है below diaphragm, right hand side पर जो डायफ्राम है उसके नीचे ये प्रेजेंट हो, राइट साइड में डायफ्राम के ये नीचे प्रेजेंट होता है। और इसमें टू लोब्स होते हैं, राइट एंड लेफ्ट। इसका जो सिक्रीशन होता है वो होगा बाइल जूस। बाइल जूस के टू मेन कंपोनेंट होते हैं, एक होते हैं बाइल सॉल्ट्स और एक होते हैं बाइल पिगमेंट्स। बिलीवर्डिन, बिलीरुबिन, ये पिगमेंट्स है, सॉल्ट होते हैं। सोडियम यहाँ पर जो सॉल्ट्स हैं सोडियम ग्लाइकोकॉलेट, टोराकोलेट यहाँ पर प्रेजेंट होंगे जो हेल्प करेंगे in emulsification of fat. Bile juice जो है वो स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में, गॉल ब्लैडर में स्टोर होगा। बाइल जूस में एक भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता, तो यहाँ पर नो एंजाइम्स।
एंजाइम्स प्रेजेंट नहीं होते। तो ये तो हो गया लीवर। लास्ट जो ग्लैंड है वो है इंटेस्टाइनल ग्लैंड। इंटेस्टाइनल जो ग्लैंड्स होते हैं, दो टाइप के ग्लैंड्स होंगे, एक होगा क्रिप्ट्स ऑफ लीबरक्यून्स और एक होता है ब्रूनर्स ग्लैंड। अब ब्रूनर ग्लैंड जो होते हैं वो सिर्फ डिओडिनम में ही प्रेजेंट होंगे, सिर्फ ये डिओडिनम वाले पार्ट में ही मिलते हैं और ये रिलीज़ करते हैं म्यूकस। और अगर हम क्रिप्ट्स ऑफ लीबरकैन में की बात करें तो ये पूरे स्मॉल इंटेस्टाइन में हमें मिलेंगे और ये आ, ये रिलीज़ करते हैं म्यूकस एंड एंजाइम्स। और अगर हम इसकी कंपोजिशन देखें, इंटेस्टाइनल ग्लैंड जो है इनका जो सिक्रीशन होता है वो इंटेस्टाइनल जूस होता है, जिसको हम सक्कस इंटेरिकस भी बोलते हैं। इसका जो सिक्रीशन है उसको बोलते हैं इंटेस्टाइनल जूस और सकस इंटेरिकस, सकस इंटेरिकस भी बोलते हैं। इसके अगर कंपोजिशन देखें तो म्यूकस है, वाटर है, इसके अलावा एंजाइम्स हैं। एंजाइम्स कौन-कौन से एंजाइम्स होंगे यहाँ पर? यहाँ पे प्रेजेंट होता है इंटेरोकाइनेस। इंटेरोकाइनेस एक नॉन डाइजेस्टिव एंजाइम है, इसका रोल पढ़ेंगे फिजियोलॉजी में, फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन में, इंटेरोकाइनेस। उसके अलावा यहाँ पे डाइसेक्राइडेजेस होते हैं। साइड डाइसेक्राइडेजेस वो एंजाइम होते हैं जो डाइसेक्राइड शुगर पर एक्ट करते हैं, जैसे माल्टेस, सुक्रेस, ये एंजाइम जो है वो यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। उसके अलावा यहाँ पे न्यूक्लियोसाइडेज, न्यूक्लियोटाइडेज, उसके अलावा अमाइनोपेप्टाइडेज, डाईपेप्टाइडेज प्रेजेंट होते हैं। और ये जो इसका पीएच होगा, इसका जो नेचर होता है इस जूस का वो भी अल्कलाइन होता है। तो ये हो गए सारे डाइजेस्टिव जूस और उनके सिक्रीशन। अब इनका क्या रोल होता है, ये कैसे काम करते हैं, ये हम पढ़ेंगे फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन में। तो एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला जो ग्लैंड है वो है सलाइवरी ग्लैंड्स। थ्री पेयर्स प्रेजेंट होते हैं होंगे बकल कैविटी के अंदर। पैरोटिड ग्लैंड हो गया, सब मैक्सिलरी हो गया, सब मैंडिबुलर हो गया, और इनकी भी डक्ट्स होती हैं। पैरोटिड की स्टेंसन होती हैं, सब मैक्सिलरी की वाटसन होगी और जो लिंगुअल है उसको हम बार्थोलिन डक्ट या डक्ट ऑफ रेविनस भी बोलते हैं। तो ये अपना जो भी सिक्रीशन होगा डक्ट में पोर करेंगे, डक्ट से फिर वो बकल कैविटी के अंदर आता है। सलाइवरी ग्लैंड का जो सिक्रीशन है वो सलाइवा हो गया। सलाइवा में आयंस प्रेजेंट होंगे, वाटर प्रेजेंट होंगे और एंजाइम टाइलिन, लाइसोजाइम या हम टाइलिन को सलाइवरी अमाइलेज भी बोलते हैं, ये भी प्रेजेंट होते हैं। पैरोटिड जो ग्लैंड है इनमें वायरल इन्फेक्शन हो जाता है और वो कंडीशन होती है मम्स, जहाँ पे पेनफुल स्वेलिंग होगी पैरोटिड ग्लैंड के अंदर। उसके बाद आता है गैस्ट्रिक ग्लैंड जो प्रेजेंट होते हैं कहाँ पर, स्टमक के अंदर। बहुत सारे हैं, ट्यूबुलर ग्लैंड्स होते हैं, ये अलग अलग सेल्स मिलेंगे, गॉबलेट सेल्स। गॉबलेट सेल्स का काम ही क्या होता है, जहाँ पे भी ये मिलते हैं सेल्स, ये हमेशा म्यूकस ही रिलीज़ करेंगे। तो गॉबलेट सेल जो है वो म्यूकस रिलीज़ करते हैं। ऑक्सेंटिक हो गया, पैराइटल हो गया, ये एचसीएल रिलीज़ करेगा। एचसीएल जो है वो एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है फॉर एंजाइमेटिक एक्शन और उसके अलावा kill germs if present in food. उसके अलावा आप चीफ सेल्स होते हैं, जाइमोगन पेप्टिक सेल्स होते हैं जो एंजाइम रिलीज करते हैं, इनएक्टिव एंजाइम पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन, इनका एक्टिवेशन भी पढ़ेंगे। उसके बाद है पेनक्रियाज। पेनक्रियाज जो होता है वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है जो below stomach in loop of duodenum present होगा। ये एक हेट्रोक्राइन ग्लैंड है, इसका एक्सोक्राइन वाला पार्ट पेनक्रियाटिक जूस रिलीज करता है, एकिनर सेल्स का बना होगा जो पेनक्रियाटिक जूस रिलीज करेगा और उसकी कंपोजिशन अभी हमने डिस्कस करी। उसके बाद इंटेस्टाइनल जूस है, इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स हैं, दो टाइप के क्रिप्ट्स ऑफ लीवर के हैं जो पूरे स्मॉल इंटेस्टाइन में मिलेंगे और ब्रूनर्स ग्लैंड सिर्फ डिओडेनम में मिलते हैं जो म्यूकस रिलीज करते हैं और उसके अंदर ये सारे एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। फिर है लीवर जो कि लार्जेस्ट ग्लैंड है, below diaphragm right hand side पे प्रेजेंट होगा। टू लोब्स होते हैं, राइट और लेफ्ट लोब्स होंगे इसके, और इसका जो सिक्रीशन होता है वो बाइल जूस है। बाइल जूस की कंपोजिशन देखें तो मेन पिगमेंट्स और सॉल्ट है। पिगमेंट्स बिलीवर्डिन, बिलीरुबिन जो हीमोग्लोबिन के ब्रेकडाउन से रिलीज होते हैं। उसके अलावा सॉल्ट्स हो गए सोडियम टोराकोलेट, सोडियम ग्लाइकोकोलेट, ये हेल्प करते हैं इमल्सिफिकेशन फैट। इमल्सिफिकेशन क्या होता है ये भी हम जो नेक्स्ट लेक्चर होगा फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन उसमें डिस्कस करेंगे। तो ये है ओवरऑल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। इसके बाद हम फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन जो है वो डिस्कस करेंगे। Thank you.